Hello everyone, welcome to Yes Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में MP GK में मध्य प्रदेश की प्रमुख मिट्टियों के बारे में जानेंगे, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इस टॉपिक से रिलेटेड आप लोग एग्जाम में हर एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, तो आप लोग इस वीडियो को जरूर ध्यान से देखिए क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग को बता दूं कि मध्य प्रदेश मिट्टियों को पांच भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? पांच भागों में विभाजित किया गया है। तो आप लोग को पता ना, उसी पांच भागों को विभाजित जो किया गया उसको पढ़ेंगे और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले जो आप लोग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले, आप लोग एग्जाम में बार बार पूछे गए क्वेश्चन होंगे। आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। और एक बात और बता दूं, आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं, मध्य प्रदेश की मिट्टियों को तो पांच भागों में विभाजित किया गया है, लेकिन भारत की, इंडिया की मिट्टी को कितने भागों में विभाजित किया गया है? कमेंट बॉक्स में उसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि भारत की मिट्टी को कितने भागों में विभाजित किया गया है। मध्य प्रदेश की मिट्टी को तो पांच भागों में विभाजित किया गया, लेकिन भारत के मिट्टी को कितने भागों में विभाजित किया गया, आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखिए। तो जो पहली मिट्टी जो मध्य प्रदेश की है वो है काली मिट्टी। इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। इस यह इस मृदा गहरा रंग लोहे एवं चूने की अधिक मात्रा के कारण होता है। जो इसका जो काले रंग मृदा होता है, काले रंग का होता है, यह मृदा का गहरा रंग लोहे एवं चूने की अधिक मात्रा के कारण होने होता है। आप लोग को याद रखना है। किसके कारण? लोहा और चूने के कारण। किसके कारण? चूने, हाँ चूने नहीं हुआ, चूने के कारण अधिक काली होती है। आप लोग को ध्यान रखना है। काली मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट नामक अग्नेय चट्टान से होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग एग्जाम में पूछ लिया है किसके कारण होता है इसका निर्माण? बेसाल्ट नामक अग्नेय चट्टानों से होता है। किसके, किससे होता है? बेसाल्ट नामक अग्नेय चट्टानों से काली मिट्टी का निर्माण होता है। इस मृदा में फास्फोरस, नाइट्रोजन एवं जैसे तत्व की कमी होती है। जो काली मिट्टी होती है इसमें फास्फोरस, नाइट्रोजन एवं और जैव तत्वों की कमी होती है। काली मृदा को रंग तथा मोटाई के आधार पर तीन वर्गों में विभाजित किया गया है, यानी तीन वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। आप लोग को याद रखना है। काली मिट्टी को तीन भागों में और अंदर से विभाजित किया गया, आप लोग ध्यान रखना है। इसके सब डिवीजन है। जैसे पहली है काली, गहरी काली मृदा। जो गहरी काली मृदा है मध्य प्रदेश में काली मृदा मालवा पठार, सतपुड़ा क्षेत्र एवं नर्मदा घाटी क्षेत्र में पाई जाती है। जो गहरी काली मृदा है ये आप लोगों के मालवा, सतपुड़ा और नर्मदा घाटी क्षेत्र में पाई जाते हैं। इस मृदा में चिकनी मृदा मात्रा बीस पॉइंट कितना सात परसेंट होती है, बीस पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट होती है। आप लोग को याद रखना है। कहाँ कहाँ पाई जाती है आप लोग इसको जरूर याद रखना है कि क्योंकि पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है साधारण गहरी काली मृदा। यह दादा सॉरी यह दांत मध्य प्रदेश में सबसे अधिक क्षेत्र में पाई जाती है। यह जो है यह सबसे अधिक क्षेत्र में पाई जाती है।
यह मृदा मध्य प्रदेश की मालवा पठार, उत्तरी मध्य प्रदेश तथा निर्माण निर्माण के क्षेत्र में लगभग 400 लाख एकड़ क्षेत्र में मिलती है। यहाँ पे निर्माण होगा न कि निर्माण, निर्माण के क्षेत्र में लाख चार सौ लाख एकड़ क्षेत्र में फैली हुई है या मिलती है, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है छिछली काली मृदा। जो छिछली काली मृदा है मुख्य रूप से छिंदवाड़ा, सिवनी, बैतूल जिले में पाई जाती है। जो छिछली काली मृदा है यह मुख्य रूप से छिंदवाड़ा, सिवनी एवं बैतूल जिलों में पाई जाती है। इस मृदा का पीएच मान 7.5 से 8.5 के बीच में होता है। जो छिछली काली मृदा होती है इसका पीएच मान 7.5 से 8.5 के बीच में होता है, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है लाल पीली मृदा। लाल पीली मिट्टी जिसको बोलते हैं, लाल पीली मृदाओं को में लाल रंग होने के ऑक्साइड एवं पीले रंग फेरिक ऑक्साइड के जलयोजन के कारण होता है। किसके कारण होता है लाल पीली मृदा? ये होता है लोहे ऑक्साइड और फेरिक ऑक्साइड के कारण। किसके कारण? किसके कारण? ऑक्साइड और फेरिक ऑक्साइड के कारण यह होता है। यह मध्य प्रदेश के मंडला, बालाघाट, शहडोल एवं सीधी जिलों में 390 लाख एकड़ क्षेत्र में पाई जाती है। कौन कौन से जिले में? मंडला, बालाघाट और शहडोल सीधी जिले में यह पाई जाती है। इस मृदा की बात करें तो यह मृदा अम्लीय से जारी होती है और इसका पीएच मान कितना होता है? 5.5 से कितना? 5.5 से 8.5 के बीच में होता है। इस मृदा में चूने की अधिकता होती है, परंतु निच-, निचलन के कारण इसमें ह्यूमस एवं नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। लाल पीली मृदा धान की कृषि के लिए जानी जाती है। लाल पीली मृदा जो है धान की कृषि की जाती है। इसमें लाल पीली मृदा में धान की खेती अधिकतर की जाती है, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है जलोढ़ मृदा। मध्य प्रदेश में जलोढ़ मृदा का निर्माण बुंदेलखंड, चंबल एवं नीस जैसी नदियों द्वारा निक्षेपित पदार्थों से हुआ है। आप लोग यहाँ किसी द्वारा जलोढ़ मिट्टी जो बहा के लाई जाती है उसके द्वारा यह इसका निर्माण होता है जलोढ़ मिट्टी का। कौन सी नदियों द्वारा? चंबल, नीस जैसी नदियों को भी निक्षेपित पदार्थों से हुआ है, आप लोग को याद रखना है। यह मृदा मध्य प्रदेश में मुरैना, भिंड, शिवपुरी एवं ग्वालियर जिलों में 30 लाख एकड़ क्षेत्र में फैली हुई है। इस मृदा में बालू की अधिकता पाई जाती है। जो जलोढ़ मिट्टी होती है क्योंकि बहा कर लाई जाती है बहुत ही कटाव के कारण, तो इसकी इसमें बालू की अधिकता पाई जाती है। उर्वरता अधिक होने के कारण इस मृदा में गेहूं, कपास, गन्ना आदि फसलें उगाई जाती हैं। जलोढ़ मिट्टी में उर्वरता अधिक होने के कारण इसमें गेहूं, कपास और गन्ना आदि फसल उगाई जाती है। जलोढ़ मृदा में नाइट्रोजन, जैव तत्व तथा फास्फोरस की कमी होती है। नाइट्रोजन, जैव तत्व तथा फास्फोरस की कमी होती है। नेक्स्ट है कछारी मृदा। यह मिट्टी गेहूं, गन्ना, तिलहन, कपास की फसलों के लिए उपयुक्त मानी जाती है। जो कछारी मृदा है यह मिट्टी जो है गेहूं, गन्ना, तिलहन एवं कपास फसल के लिए उपयुक्त मानी जाती है। नेक्स्ट है इस मिट्टी का निर्माण नदियों द्वारा बाढ़ के समय निक्षेपित पदार्थ से हुआ है। कछारी मृदा मध्य मध्य प्रदेश के मुरैना, भिंड एवं ग्वालियर जिले में पाई जाती है। नेक्स्ट है मिश्रित मृदा। नेक्स्ट टाइप है मिश्रित मृदा। यह मिट्टी मध्य प्रदेश के टीकमगढ़, पन्ना, सतना, रीवा आदि जिलों में पाई जाती है।
मिश्रित मृदा मद, मद, मिश्रित मृदा में फास्फोरस, नाइट्रोजन, कार्बनिक पदार्थ की कमी पाई जाती है। आप लोग याद रखना है, फास्फोरस, नाइट्रोजन, कार्बनिक पदार्थ की कमी पाई जाती है। इसमें ज्वार, बाजरा जैसे मोटे अनाज के लिए खेती के लिए उपयुक्त होती है, यानी मोटे अनाज की जो खेती होती है मिश्रित खेती में की जाती है, जैसे बाजरा हो गया, ज्वार हो गया, इसमें मोटे अनाजों की खेती की जाती है। अब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं, उसको करने वाले हैं। यदि आप लोग वीडियो को अच्छे से देखे हैं तो चलिए आप लोग बताइए काली मृदा का क्षेत्र क्या है, काली मृदा किस क्षेत्र में पाई जाती है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। काली मृदा जो है किस क्षेत्र में पाई जाती है, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। रेगुर मृदा, रेगुर किस मृदा को कहा जाता है, रेगुर किस मृदा को कहा जाता है? राइट आंसर होगा काली मृदा को। काली मृदा का अन्य नाम रेगुर नाम से भी जाना जाता है, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल कौन सी मृदा पाई जाती है? मध्य प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्र पर काली मृदा पाई जाती है, यानी काली मिट्टी पाई जाती है, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश से कौन सा जिला मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित है? कौन सा है? मुरैना जिला है। मुरैना जिला है सर्वाधिक अपरदन से प्रभावित है। वो कौन सी नदी अपरदन करती है? चंबल नदी। आप लोग याद रखना, कौन सी? चंबल नदी सबसे ज्यादा अपरदन यानी कटाव करती है, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, किस मृदा बा, मृदा बालू की अधिकता होती है? किस मिट्टी में बालू की अधिकता होती है? ये जलोढ़ मृदा में होती है। किसमें? जलोढ़ मृदा में होती है, आप लोग रखना है। जलोढ़ मृदा उर्वरता की अधिकता होती है, आप लोग को इसको भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, किस मृदा में बालू की अधिकता होती है? क्वेश्चन तो कर चुके हैं, जलोढ़ मृदा में होती है। नेक्स्ट है, कछारी मिट्टी का विस्तार कहाँ पाया जाता है? कछारी मिट्टी का विस्तार कहाँ पे पाया जाता है? मुरैना भिंड ग्वालियर में पाया जाता है। कहाँ पे? मुरैना भिंड ग्वालियर में पाया जाता है कछारी मिट्टी का, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, लाल पीली मृदा का लाल रंग किसके कारण होता है? किसके कारण होता है? लोहे के ऑक्सीकरण के कारण लाल पीली मृदा का लाल रंग होता है, आप लोग को ध्यान रखना। नेक्स्ट है, बेसाल चट्टानों से कौन सी मृदा निर्माण होता है? बेसाल चट्टान से कौन सी मृदा का निर्माण होता है? एक काली मृदा का निर्माण होता है। बेसाल चट्टान से काली मृदा का यानी काली मिट्टी का निर्माण होता है, आप लोग को ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निक्षालन की प्रक्रिया कौन सी मृदा यानी कौन सी मिट्टी प्रभावित होती है? लाल पीली पीली मिट्टी प्रभावित होती है। नेक्स्ट है, कपास की कृषि के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त मानी जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर होगा काली मिट्टी जो है कपास मिट्टी यानी कपास के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है। कभी कभी आप लोग एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कपास मिट्टी किसको कहा जाता है, तो आप लोग याद रखना काली मिट्टी को ही कपास मिट्टी भी बोला जाता है। तो ये रही आज की वीडियो, आई होप आप लोग को पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।